साथियों नमस्कार, मैं हूं एडवोकेट AshokLLB। साथियों आज अपन बात करेंगे भाई दुबई UAE से रिलेटेड। और UAE का क्या भाई, UAE का तो एक नाम बता रहा हूं, बाकी कोई भी कंट्री अगर आप विजिट वीज़ा में जो जाने वाले हैं गल्फ कंट्री में खास तौर से, उनसे रिलेटेड मैं बात करूंगा। ज़्यादातर भाई दुबई में ही विजिट टू वर्क का ऑप्शन ज़्यादा लोग मानते हैं, हालांकि गल्फ में सब कंट्रियों में है, लेकिन चलन ज़्यादा दुबई का है। कंट्री का नाम UAE है लेकिन दुबई ज़्यादा प्रसिद्ध है, इसलिए लोग नॉर्मल भाषा में दुबई बोल देते हैं। UAE का मतलब तो गाँव में तो लोगों को पता ही नहीं होता UAE है क्या, दुबई के नाम से आम आदमी जानता है। तो साथियों इससे विजिट वीज़ा से रिलेटेड हम बात करूंगा। अगर आप विजिट वीज़ा में जा रहे हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आपके साथ क्या प्रॉब्लम आनी चाहिए, क्या प्रॉब्लम आए तो किस तरह से उनका समाधान हो ताकि आपके साथ प्रॉब्लम भविष्य में नहीं आए। इससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा साथियों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हर रोज़ आपको विदेश से रिलेटेड सही जानकारी, मोटिवेशनल वीडियो यहाँ पे मिलती रहे। तो साथियों शुरुआत करते हैं दुबई से रिलेटेड। अगर आप UAE Dubai आप विजिट वीज़ा में इंडिया से जाते हैं, देखिए मैं बता दूं कि चाहे पाकिस्तान, इंडिया, नेपाली, बंगाली, कोई भी कंट्री, कोई कहीं का भी बंदा हो, बहुत सारे लोग यहाँ से विजिट में जाते हैं। एजुकेटेड बंदे होते हैं, वो पढ़े लिखे, वो यहाँ से खुद डायरेक्टली चले जाते हैं, वहाँ से जॉब सर्च करते हैं, क्योंकि बहुत सारी जॉब यहाँ नहीं आती, वो वहाँ जाके उनको मिल जाती है। महीने भर का स्ट्रगल 15-20 दिन महीने भर का करना होता है, उसके बाद उनकी जॉब लग जाती है, वो जॉब लग जाते हैं। बाकी की दिक्कत ये आती है, यहाँ पे एजेंटों के थ्रू भी बहुत सारे लोग विजिट टू एम्प्लॉयमेंट में जाते हैं। एजेंट ये बोलते हैं भाई विजिट में जाना है, फिर आपको परमिट वहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा। और उसमें देखिए होता क्या है कि यहाँ का एजेंट आपको भेज दिया, वहाँ पे आप पहुँच गए, वहाँ आपकी एजेंसी है, अथोराइज जो एजेंसी है उसके थ्रू आप किसी कंपनी में लग गए, किसी ठेकेदार के पास आप काम लग गए, या किसी गैराज में लग गए, या फिर छोटे मोटे कोई भी काम, hotel, restaurant, shop, mall, fall, किसी में भी आप जॉब लग गए। अब वो क्या करते हैं कि एक दुबई में एक सिस्टम बना रखा है लोगों ने, और ये कुछ हद तक आप लोगों की भी गलती ये हो जाती है कि वो आप भी लोग वहाँ जाके नखरे ऐसे करते हो कि अगले को ये लगता है कि यार इसका परमिट का हमने 7000 दराम खर्च कर दिया और वीज़ा लगते ही कल को भाग गया तो अपने तो गए 7000 दराम। इस वजह से ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम सामने आ रही है। बाकी मैं तो दोनों तरफ से बोलूँगा, ये नहीं कि 100% आप सही हो सामने वाला गलत हो, नहीं, आप भी गलत हो कहीं ना कहीं, तभी ये प्रचलन चला है, वरना पहले नहीं था। अब होता क्या है कि मान लीजिए कि आप किसी होटल में, रेस्टोरेंट में, किसी कंपनी में, सोल मॉल में आप काम करने लग गए, तो वो आपका पहले क्या बोल इंटरव्यू ले लेता है, इंटरव्यू में आप पास हो गए, आपको जॉब लगा देता है, आपको बोल देता है भाई मैं 1100-1200 दराम आपको तनख्वाह दूंगा, आपको खाना दे दूंगा, आपको रहना दे दूंगा। आप एग्री हो जाते हो कि ठीक है जी हम आपका काम कर लेंगे। फिर वो आपको बोलता है कि ठीक है आप काम करो, महीने भर मैं आपका काम देखूंगा, फिर आपका वीज़ा मैं लगाऊंगा। आप उसमें भी एग्री हो जाते हो, ठीक है। अब उसमें क्या होता है कि आपका 3 महीने का, बहुत सारे बंदे तो महीने भर का वीज़ा लगते लेके जाते हैं तो उनमें तो भाई भूल जाओ उनको, तो 90% उनकी दिक्कत ही होती है। फिर वीज़ा एक्सटेंड कराना, फिर इन आउट होना, खर्चा लगना, मतलब और ज़्यादा महंगा पड़ जाता है, वो मुर्गी से महंगा मसाला पड़ जाता है। 3 महीने वाले वीज़ा में बात करूं तो 10-15 दिन तो बंदे को जॉब नहीं मिलता, फिर जॉब लगता है तो वो 5-4 दिन ऑफर लेटर में वो इंटरव्यू में लगा जाते हैं, 15-20 दिन हो जाते हैं। फिर वो बोलता है महीने भर मैं आपका काम देखूंगा, फिर आपका वीज़ा अप्लाई करूंगा। फिर वो ऐसे करते करते 2 महीने 2.5 महीने निकल जाते हैं। फिर आप बोलते हो जी हमारा वीज़ा लगवाओ, या फिर आपका कोई ना कोई बात को लेके अनबन हो जाती है। समझ रहे हो बात को, गौर से सुनिएगा। कोई टॉपिक ऐसा हो जाता है दोनों तरफ से वो मैच नहीं होता, अगले ने आप पे इन्वेस्ट नहीं किया, आपका वीज़ा अभी तक नहीं लगाया, तो अगला क्या सोचता है कि हेगड़ी करी जा भाई तू जा निकल यहाँ से। बहुत सारे केसों में तो सैलरी भी नहीं देते, और अगर ये स्थिति हो जाती है, उसको पता लग गया कि बंदा जा रहा है, तो बात हुई थी 1200 में, वो 800 के हिसाब से 900 के हिसाब से तनख्वाह पकड़ा देता है। और बहुत सारे लोग तो लड़ लड़ा के ऐसे ही भाग जाते हैं, तनख्वाह लेते भी नहीं है। ये बहुत सारे केसों में दुबई में हो रहा है। और ये गलती देखिए, गलती कहाँ होती है, गलती एजेंट की भी होती है इसमें, एजेंट की जिम्मेदारी होती है यार, उसने पैसे लिए हैं तो वीज़ा लगवाने की जिम्मेदारी उसकी होती है, नो डाउट। कुछ एजेंट अच्छे भी होते हैं जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे वीज़ा लगवाते हैं, लेट भी हो जाता है, टाइम निकल जाता है, तो वीज़ा एक्सटेंड करवाना या फिर उनको आगे प्रोसेस में लाना वो अपनी जिम्मेदारी समझ के करते हैं। लेकिन भाई 90% लोग नहीं करते एजेंट, वो तो बोलते हैं हमने जॉब लगवा दिया, तू जाने तेरा काम जाने, ये सिचुएशन हो जाती है। दूसरी बात ये होती है कि उसमें दिक्कत कहाँ आती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है कि जब भी आपका इंटरव्यू होता है आपको एक ऑफर लेटर पे सिग्नेचर करवाए जाते हैं। दुबई का वो एक ओरिजिनल ऑफर लेटर होता है, उस पर अगर आपके साइन हो गए, ठीक है, उसकी कॉपी आपके पास है तो आप लीगल हो। अगर आपके पास ऑफर लेटर पे आपने बिना साइन किए ही आप काम कर रहे हो और आपको 2 महीने काम कर लिया, फिर आप बोलोगे वीज़ा लगवाओ, वो बोलेगा नहीं लगवाऊंगा, फिर आप वापस निकाल देगा आपको या आप निकल जाओगे, तो भाई आप इलीगल हो। दुबई में विजिट वीज़ा में जाके आप काम नहीं कर सकते, ये आपको पता है। विजिट में आप जाके वहाँ जॉब सर्च करो, ऑफर लेटर पे साइन हो गए, वो आगे इमिग्रेशन में जमा हो गया, ठीक है, तब तो आप लीगल हो जाओगे। तब तो उसकी अगर कोई बात पे आपका वीज़ा भी नहीं लगता है ना, तो आपके पास पूरी श्योरिटी है कि आप उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हो, उसकी शिकायत कर सकते हो कि मैं ऐसे ऐसे जॉब कर रहा हूँ, ये मेरा ऑफर लेटर है और ये बंदे ने मेरा वीज़ा नहीं लगवाया, तो उसकी खाट खड़ी हो जानी है। तो कहने का मतलब शॉर्ट में मेरी माइंड को बात एक ये बिठा लीजिए, आप यहाँ से कोई भी कंट्री को हो, दुबई UAE में आप विजिट में जा रहे हो, वर्क परमिट में, काम आपका इंटरव्यू हो गया, इंटरव्यू में आप पास हो गए, आपको बता दिया इतनी तनख्वाह है, दोनों तरफ से आपने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, आप एग्री हो गए, आपका ऑफर लेटर पे साइन हो गया, उसकी कॉपी लो आप, व्हाट्सएप पे भी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऑफर लेटर है वो ऑनलाइन होता है, उसके ऑफर लेटर पे नंबर होते हैं, वो आगे रिकॉर्ड में रहता है। तो आप वो ऑफर लेटर कभी भी आपका जो मालिक है, जो कंपनी है, जो रेस्टोरेंट जहाँ पर भी आप काम कर रहे हो, वो आपका वीज़ा नहीं लगा रहा है, आपको आपका वीज़ा जैसे आपका एक्सपायर होने की नज़दीक है, वो आपको निकाल रहा है कि हमारे पास काम नहीं है, आप वापस चले जाओ या दूसरी जगह देख लो, तो आप उसके खिलाफ शिकायत कर सकते हो और उसकी बैंड बज जानी है। समझ रहे हो बात को? तो हमेशा जब भी आप विजिट वीज़ा में जाएँ तो मेन मंत्र ध्यान में यही रखें भाई कि आप वहाँ पे जाओगे, ऑफर लेटर पे साइन कराओगे, उसका आपको कॉपी व्हाट्सएप पे ले लेनी है, ठीक है। और बिना ऑफर लेटर पे साइन किए उसकी कॉपी लिए आप काम करोगे तो कल को आपके साथ ऐसा हो सकता है। बहुत सारे केसों में देखा है, फिर बंदे 3 महीने नज़दीक आ गए, फिर दूसरी जगह जाओगे वो बोलेगा कि आपके वीज़ा में टाइम नहीं है, मैं वीज़ा नहीं लगा पाऊंगा। फिर आप एक्सटेंड करवाओ, आप ओमान जाओ, या फिर एजेंट बोलेंगे हमें 2000 रियाल दे दो, 2000 दराम दे दो, हम आपका वीज़ा एक्सटेंड करवा देंगे। फिर 40,000 रुपये आप दोबारा खर्च करो, फिर मतलब एक लंबा चक्कर चल जाता है। तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखें, विजिट वीज़ा में खासतौर से जाने वालों के लिए ये बात लागू होती है कि वहाँ जाते ही सबसे पहले ऑफर लेटर लें। मेन मंत्र वही है, ऑफर लेटर आपके पास है, आप काम करें। अगर वो आपको ऐसा कुछ आपके साथ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है तो आप जाके वहाँ पे इमिग्रेशन में सुरता में भी जा सकते हो। इमिग्रेशन वीज़ा उनको छोड़ दो, आप पुलिस में जाओ सीधा कि सर मेरे साथ ऐसे ऐसे हो रहा है, तो उसको वीज़ा लगवाना पड़ेगा, उसकी जिम्मेदारी हो जाएगी। तो बस ये बातें मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। हालांकि ये हार्ड लैंग्वेज में अलग में है, लेकिन मैंने शॉर्ट लैंग्वेज में नॉर्मल तरीके से आपको समझाने की कोशिश करी है विजिट वालों के लिए, तो आप थोड़ा ध्यान रखें। I hope आपको वीडियो अच्छा लगेगा। लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, ताकि हर रोज़ आपको दुबई से रिलेटेड अच्छी अच्छी विदेश से रिलेटेड यहाँ पे नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।